हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोगों का टॉपिक है Vibrations in air column. पिछले लेक्चर में हम लोगों ने Vibrations इन स्ट्रिंग देखा, मतलब वो थे ट्रांसवर्स स्टेशनरी वेव। आज हम लोग देखेंगे Vibrations in air column which are the examples of longitudinal stationary waves. Okay, अब एयर कॉलम में हम लोगों को दो प्रकार के एयर कॉलम्स पढ़ने हैं। सबसे पहला एयर कॉलम है air column open at both ends, और दूसरे प्रकार का एयर कॉलम है air column closed at one end. ये दो प्रकार के एयर कॉलम हम लोगों को पढ़ने हैं। Okay, now before we study to study on this topics, है ना, हम लोग ये टॉपिक्स पढ़े उसके पहले हम लोगों को कुछ बातें याद रखना जरूरी है। ओके, एयर कॉलम्स के अंदर दो एंड्स रहेंगे, दो प्रकार के एंड्स रहेंगे, एक तो क्लोज्ड एंड रहेगा, नहीं तो ओपन एंड रहेगा। जैसे फॉर एग्जांपल ये एयर कॉलम लेते हैं, this is air column closed at one end, यानी ये एंड क्लोज्ड है और ये एंड ओपन है। अब इसके अंदर अपने को साउंड वेव सेटअप करना है। Okay, longitudinal wave, longitudinal wave का एग्जांपल क्या है? Sound wave. अब साउंड वेव सेटअप करने के लिए तुम यहां पे ट्यूनिंग फॉर्क लगाओगे। ओके, ट्यूनिंग फॉर्क लगाओगे, ये ट्यूनिंग फॉर्क क्या करेगा? Longitudinal वेव सेटअप करेगा और ये वेव इसके अंदर जाएंगी। अब जब ये वेव लॉन्जिट्यूडिनल वेव निकलेगी यहां पे, यहां से और यहां पर पहुंचेगी कहां पे? क्लोज्ड एंड पे, तो क्लोज्ड एंड पे वाइब्रेशन के लिए उसके पास में जगह नहीं रहेगी। ओके, तो वहां से वो रिफ्लेक्ट होगी और इस कॉलम में क्या बनने वाली है? Longitudinal stationary wave. Again I repeat, देखो ध्यान से समझना, ये लॉन्जिट्यूडिनल वेव जाएगी यहां से, यहां से रिफ्लेक्ट होके वापस आएगी, तो इस कॉलम में, एयर कॉलम में, एयर कॉलम का दूसरा नाम है ऑर्गन पाइप, ये वर्ड भी दिख सकता है तुमको बुक्स में, ऑर्गन पाइप। तो इस ऑर्गन पाइप में क्या डेवलप होंगे? Longitudinal stationary waves. Now longitudinal stationary waves जब सेटअप होंगे तो अपने को मालूम है स्टेशनरी वेव्स के पास में दो, दो पॉइंट्स होते हैं स्टेशनरी वेव्स के अंदर। पहला होता है नोड और दूसरा होता है एंटी नोड। क्या होता है? Node and anti node. तो इस जगह पे पार्टिकल्स को वाइब्रेट करने के लिए डिस्प्लेसमेंट है ही नहीं। जब वेव यहां से रिफ्लेक्ट होगी तो इस जगह पे क्लोज्ड एंड पे Particles are not free to vibrate, ये वर्ड ध्यान में रखना। क्लोज्ड एंड पे particles are not free to vibrate, बस रिफ्लेक्ट होके वापस आ रहा है, यानी वहां पे Vibrations नहीं है, नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है, they are not free to vibrate. So हमेशा क्लोज्ड एंड पे नोड बनेगा। क्या बनेगा? नोड, ठीक है। ओपन एंड पे, ये वाला एंड ओपन एंड है, ओके, ओपन एंड पे particles are free to vibrate with maximum displacement या maximum amplitude, okay. At open end, याद रखना, at open end particles are free to vibrate with maximum amplitude, यानी वो वाइब्रेट कर सकते हैं विथ मैक्सिमम एम्पलीट्यूड क्योंकि वो फ्री एंड है, तो इसीलिए हमेशा ओपन एंड पे बनेगा एंटीनोड। नोड कहां बनेगा? क्लोज्ड एंड पे, और ओपन एंड पे एंटीनोड। अब अगर ऑर्गन पाइप इस तरीके का है तो ये दोनों एंड्स कैसे हैं? ओपन, तो दोनों एंड्स पे क्या बनेगा? एंटीनोड बनेगा। ओके, तो पहला पॉइंट, हमेशा nodes are formed at closed end and antinodes are formed at open end. ये पहला इंपॉर्टेंट चीज अपन ने याद रखा। दूसरा, <coughs> अब नोड्स पे पार्टिकल वाइब्रेट नहीं कर सकते, ओके, उनको वाइब्रेट करना था लेकिन सिचुएशन ही ऐसा बना कि वो वाइब्रेट नहीं कर सकते, तो वहां पे प्रेशर मैक्सिमम रहेगा। कहां पे? क्लोज्ड एंड पे, ओके, या फिर नोड्स वाले पॉइंट पे प्रेशर वुड बी मैक्सिमम, और जो मैक्सिमम चीज होती है उसको हम लोग एंटीनोड कहते हैं, यानी नोड्स जिसको एक्चुअली हम लोग बोलते हैं डिस्प्लेसमेंट नोड। क्या बोलते हैं? Displacement node are nothing but pressure antinodes. यानी जहां पे डिस्प्लेसमेंट का नोड है वहां पे प्रेशर का एंटीनोड है, ओके, और जहां पे डिस्प्लेसमेंट का एंटीनोड रहेगा, ऐसा याद रखो, वहां पे प्रेशर का नोड रहेगा। इसको याद करने के लिए एक, एक सिचुएशन इमेजिन करो, बहुत आसान है, मतलब इसका कोई रिलेशन नहीं है लेकिन याद रखना है तो। अभी देखो, दो प्रकार के बच्चे हैं। <coughs> एक बच्चा जिसका घर बहुत फ्री है, बहुत फ्री है, ओके, यानी जिसके मॉम डैड बहुत फ्री रखते हैं उसको कि भाई जहां घूमना है वहां घूम, तेरे हिसाब से, मर्जी के हिसाब से। वो दोस्तों के यहाँ जा रहा है, पानी पूरी खाने जा रहा है, अभी लॉकडाउन है वहां तो वैसे भी नहीं खा सकता, लेकिन स-, इमेजिन करो कि भाई लॉकडाउन खुल गया और इतने फ्री है उसके घर वाले कि वो जिधर मर्जी चाहे वो जा सकता है, ओके। तो जब वो घर से जा रहा है मतलब क्या है? डिस्प्लेसमेंट, और जिधर मर्जी है मतलब मैक्सिमम, मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट है उसकी, समझ रहे हो।
तो वो हो गया displacement node, sorry displacement antinode, sorry extremely sorry, वो क्या हो गया? डिस्प्लेसमेंट एंटीनोड, क्योंकि वो किधर भी जा सकता है। दूसरा सिचुएशन है जहाँ पे बच्चा कहीं जा नहीं सकता, बहुत सारे रेस्ट्रिक्शंस है, बहुत सारे रेस्ट्रिक्शंस, उसको कहीं भी जाना अलाउड नहीं है, घर से बाहर भी निकलना अलाउड नहीं है, तो उसकी डिस्प्लेसमेंट कैसी है? जीरो है। तो वो हो गया डिस्प्लेसमेंट नोड। वो बच्चा क्या रिप्रेजेंट कर रहा है? Displacement node. जो बच्चा घूम फिर सक रहा है मर्जी से, वो हो गया डिस्प्लेसमेंट एंटीनोड। और जो बच्चा एकदम रेस्ट्रिक्टेड है वो हो गया डिस्प्लेसमेंट नोड। लेकिन मेरे को एक बात बताओ, ये बच्चे का माइंड पे प्रेशर रहेगा क्या कुछ? नहीं, क्योंकि इसके माइंड पे कुछ प्रेशर ही नहीं है, यानी प्रेशर मिनिमम है। मतलब जिसका डिस्प्लेसमेंट एंटीनोड था वो प्रेशर नोड है। ये बच्चा जो रेस्ट्रिक्टेड है तो इसके दिमाग पे कितना प्रेशर होगा, है ना, बहुत प्रेशर होगा इसके दिमाग पे। तो प्रेशर मैक्सिमम है किस पे? जब वो डिस्प्लेसमेंट नोड है तो वहाँ पे प्रेशर मैक्सिमम है, मतलब वो क्या है? Pressure antinode. उल्टा, वैसे भी उल्टा याद रखना, जो डिस्प्लेसमेंट का नोड होता है वो प्रेशर का एंटीनोड होता है, यानी वहाँ पे प्रेशर मैक्सिमम होता है। याद रखो, जहाँ डिस्प्लेसमेंट मिनिमम वहाँ पे प्रेशर मैक्सिमम, और मैक्सिमम के लिए वर्ड क्या है? एंटीनोड, और मिनिमम के लिए वर्ड क्या है? नोड। <coughs> ऐसा याद रखो, ठीक है। तो ये बातें ध्यान में आई। अब हम लोग बात करेंगे एयर कॉलम्स की। ये तीन सिचुएशंस बना के रखी है मैंने। Air column which is open at both the ends, तीनों एयर कॉलम्स आइडेंटिकल है। आइडेंटिकल मतलब तीनों का लेंथ एल है, ओके, और ये तीनों air columns open at both the ends हैं। अब तीनों के ऊपर मैंने तीन अलग-अलग ट्यूनिंग फॉर्क लगाए because I want to set up different longitudinal waves of अलग-अलग फ्रीक्वेंसीज, है ना। तीन मैंने ट्यूनिंग फॉर्क्स लगा के रखे, ठीक है, अलग-अलग है। देखो ये थोड़ा, आ, कम जाड़ा है, ये ज्यादा जाड़ा है और वो ज्यादा जाड़ा है, ठीक है, है ना, देख रहे हो, <laughs> मतलब एक ऐसे ही बताने के लिए। अब बोर्ड है तो लगा लो इसमें, है ना। अब यहाँ पे लॉन्जिट्यूडनल वेव सिंपलेस्ट कैसे सेटअप होंगी, क्योंकि सिंस इसका फ्रीक्वेंसी कम रहेगा तो कैसे सिंपलेस्ट, अ, सेटअप होंगी। ओपन एंड पे याद रखना, ओपन एंड पे क्या बनाना है? एंटीनोड। ओपन एंड पे क्या बनाना है? एंटीनोड। तो यहाँ एंटीनोड, यहाँ एंटीनोड, तो यहाँ बनेगा नोड। तो this would be the simplest mode of vibration, simplest mode of vibration. <coughs> ये देखो, ये एंटीनोड है, ये नोड रहेगा, ये एंटीनोड रहेगा। यहाँ पे एंटीनोड बनाना है पक्का, यहाँ पे एंटीनोड बनाना है पक्का, यहाँ पे क्या बनेगा फिर? नोड। एंटीनोड से एंटीनोड का डिस्टेंस लैम्बडा बाय टू होता है, ठीक है। तो पहला इक्वेशन क्या बन गया हमारा, L is equal to lambda by two, which implies lambda is equal to twice L.
है ना, ये टू इधर चला गया। अब ये एकदम बेसिक मोड है, तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, फंडामेंटल मोड, क्योंकि इससे बेसिक तो कुछ हो ही नहीं सकता ना, दो एंटीनोड और एक नोड, इससे सिंपल तुम कुछ बना ही नहीं सकते हो। तो ये हो गया हमारा फंडामेंटल मोड ऑफ वाइब्रेशन, पूरा नहीं लिख रहा हूं, फंडामेंटल मोड। ओके, अब फंडामेंटल मोड में फ्रीक्वेंसी क्या लिखेंगे? फंडामेंटल मोड में फ्रीक्वेंसी we by lambda होगा, तो therefore frequency N F is equal to V by lambda is twice L. Most important equation, इसको याद करके रख लो। अब वी क्या है? V is velocity of sound, क्योंकि साउंड ही सेटअप कर रहे हो ना तुम, तो वेलोसिटी ऑफ साउंड। इसको हम लोग क्या बोलते हैं? फंडामेंटल मोड या फिर फर्स्ट हार्मोनिक। <coughs> फंडामेंटल मोड या फिर फर्स्ट हार्मोनिक। समझ में आया सबको? Very simple. तो ओपन ऑर्गन पाइप में, ओपन ऑर्गन पाइप यानी open at both the ends, organ pipe या air column which is open at both the ends, fundamental frequency is V by twice L. आसान। दूसरा, अब हम लोगों ने ट्यूनिंग फॉर्क चेंज किया, थोड़ा ज्यादा फ्रीक्वेंसी का ट्यूनिंग फॉर्क लिया। अब इसमें इससे कॉम्प्लिकेटेड वाइब्रेशन सेटअप होंगे। कैसे होंगे देखो यहां पे, इस तरीके के वाइब्रेशंस सेटअप होंगे। ओके, जहां पे ये रहेगा antinode, node, antinode, node and antinode. <coughs> ठीक है, अब एंटीनोड से antinode lambda by two, antinode से एंटीनोड लैम्बडा बाई टू, इसलिए ये दो एंटीनोड का बीच का डिस्टेंस हो गया लैम्बडा। समझ में आया सबको? एंटीनोड से antinode lambda by two, antinode से एंटीनोड लैम्बडा बाई टू, तो टोटल ये दो एंटीनोड के बीच में डिस्टेंस हो गया लैम्बडा। यहां पे लिख सकते हैं L is equal to lambda, that is lambda is equal to L. वो एक ही बात है, मतलब ठीक है, बस लिखने का तरीका चेंज है। ठीक है, अब ये हमारा अगला मोड हो गया। <coughs> ओके, अब अगले मोड में फ्रीक्वेंसी कितनी रहेंगी? एन डैश। अब एन एफ नहीं लिखूंगा, एन डैश लिखूंगा। फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला वही है, we by lambda, यानी we by L. Okay, तो यहां पे फ्रीक्वेंसी होगी we by L. इस मोड में उस स्टेशनरी वेव की फ्रीक्वेंसी कितनी होगी? We by L. वो यहां से आए, इक्वेशन से आए। लेकिन तुम अगर देखोगे, अगर एनएफ को, इस एनएफ को अगर टू से मल्टीप्लाई किया, कितने से, दोनों जगह टू से मल्टीप्लाई किया तो भी we by L बनेगा। यानी एन डैश मैं क्या लिख सकता हूं, टू टाइम्स एनएफ।
एन डैश कैसे लिख सकते हैं हम लोग? टू टाइम्स एन एफ। इसका मतलब यह है कि सिंस फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी का टू टाइम मल्टीपल है तो इसलिए हम लोग इसको बोलेंगे सेकेंड हार्मोनिक। क्या बोलेंगे हम लोग इसको? Second harmonic. लेकिन फंडामेंटल मोड के बाद का वाइब्रेशन है, इसलिए इसका दूसरा नाम क्या रहेगा? First overtone. Harmonic overtone पे मैंने स्पेशल एक वीडियो बनाया हुआ है, एक बार चेक कर लो, पिछला ही वीडियो है। ओके, वहां पे मैंने समझाया हार्मोनिक और, और ओवरटोन क्या होता है, ठीक है। तो यहां पे सेकेंड हार्मोनिक फर्स्ट ओवरटोन है। ओके, क्लियर है यहां तक? ओके, अब अगला मोड ऑफ वाइब्रेशन, सॉरी अगला मोड ऑफ वाइब्रेशन वो क्या है कि अब अलग ट्यूनिंग फॉर्क है। अब इसमें यहां पे क्या था, आधे आधे दो लूप थे, यहां पे दो आधे लूप थे, एक लूप था। अब यहां पे दो आधे और दो लूप रहेंगे पूरे, ठीक है। Antinode node, antinode node, antinode node and antinode, ठीक है। ओपन एंड पे एंटीनोड बन रहे हैं, ये दो एंटीनोड के बीच में डिस्टेंस लैम्डा बाई टू, ये दो के बीच में डिस्टेंस लैम्डा बाई टू, ये दो के बीच में डिस्टेंस लैम्डा बाई टू, तो इन दोनों, इन दो एंटीनोड्स के बीच में हो गया थ्री लैम्डा बाई टू, ठीक है। तो यहां पे हम लोग इक्वेशन क्या लिख सकते हैं, L is equal to three lambda by two which implies lambda is equal to twice L by three. Okay, now यहां पे फ्रीक्वेंसी कितना रहेगा, N double dash that is equal to V by lambda that is equal to V by twice L by three, three ऊपर चला गया तो three V by twice L, थोड़ा सा अलग लिखा मैंने, थ्री अलग निकाल दिया क्योंकि मुझे मालूम है वी बाई ट्वाइस एल क्या होता है, एन एफ, तो therefore I can write it down as N double dash is equal to three times N F. Since वो थ्री टाइम्स एन एफ है, सिंस वो थ्री टाइम्स एन एफ है, तो इसीलिए मैं इसको क्या बोलूंगा, third harmonic. Okay, third harmonic क्योंकि थ्री टाइम्स एन एफ है, तो सेकेंड ओवरटोन आएगा ये, फर्स्ट ओवरटोन के बाद में सेकेंड ओवरटोन। <coughs> क्लियर? तो इस ऑर्गन पाइप के अगर हम लोग वाइब्रेशंस देखें तो फर्स्ट हार्मोनिक के बाद में सेकेंड हार्मोनिक आ रहा है, सेकेंड हार्मोनिक के बाद में थर्ड हार्मोनिक आ रहा है। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज यहां पे all harmonics are present, all harmonics are present, ध्यान में रखो। Okay, this is most important equation. और दूसरा एक बात ध्यान में रखना, जो पीथ ओवरटोन रहेगा वही हमारा पी माइनस वन हार्मोनिक रहेगा। ओके, तीसरा पीथ हार्मोनिक के लिए जो फ्रीक्वेंसी रहेंगी वो रहेंगी पी टाइम्स एन एफ। बस अब लगा लो यहां से इक्वेशन। ये तीन बातें ध्यान में रखोगे तो इसका कोई भी प्रॉब्लम सॉल्व कर पाओगे। ओके, सो दी यहां पे इसके लिए इतनी चीजें याद रखना है। Okay, next last part, <coughs> sorry, organ pipe closed at one end, एक एंड क्लोज है दूसरा एंड ओपन है, ठीक है। अगेन सेम मेथड्स है, याद क्या रखना है, क्लोज्ड एंड पे नोड, ओपन एंड पे एंटी नोड। तो इसका वाइब्रेशन कैसा आएगा, इस तरीके से आएगा, सबसे सिंपल। ओके, देखो हम लोगों ने यहां पे क्या बनाया, नोड, और यहां पे क्या बनाया, एंटी नोड। डिस्टेंस कितना आएगा, लैम्बडा बाय फोर। <coughs> डिस्टेंस कितना आएगा, लैम्बडा बाय फोर। तो पहला इक्वेशन क्या हो गया, L is equal to lambda by four, which implies lambda is equal to four L. ठीक है, अब इसको बोलेंगे हम लोग फंडामेंटल मोड, क्योंकि this is the basic mode, fundamental mode. Now frequency in fundamental mode is equal to V by lambda, that is equal to V by four L. तो एन एफ का फॉर्मूला बन गया V by four L. So this is the formula for fundamental frequency in pipe closed at one end. So for a pipe closed at one end, fundamental frequency V by 4L. For a pipe closed at, sorry, open at both the ends, V by twice L. Both the ends open, V by twice L. एक end close, V by 4L. ठीक है, अब आते हैं अगले मोड ऑफ वाइब्रेशन पे। ये फंडामेंटल मोड था, इससे अब मोड, यहां पे क्या बनाना है, नोड, यहां पे क्या बनाना है, एंटी नोड। तो हम लोग क्या करेंगे, इस तरीके का सिचुएशन बनाएंगे। देखो साथ ही साथ डायग्राम बनाते चलो, यानी क्लियर होते चलेगा। ओके, ये बन गया एंटीनोड, ये नोड, ये एंटीनोड और ये नोड। <coughs> अब ये डिस्टेंस कितना रहेगा, ये distance lambda by four, node antinode, antinode node में डिस्टेंस होता है लैम्बडा बाय फोर, ये डिस्टेंस लैम्बडा बाय फोर, ये डिस्टेंस लैम्बडा बाय फोर, तो ये डिस्टेंस हो गया थ्री लैम्बडा बाय फोर। ठीक है, तो यहां पे L is equal to three lambda by four आया, तो यहां पे lambda is equal to four L by three आया, lambda is equal to four L by three आया। ओके, तो यहां पे फ्रीक्वेंसी Frequency n dash that is equal to V by lambda, that is equal to V by lambda is four L by three, three ऊपर गया तो therefore n dash is equal to three into V by four L आया। ओके, लेकिन V by four L के जगह क्या लिख सकते हैं हम लोग, एन एफ। तो देयरफॉर यहां पे n dash is equal to three times N F आएगा। सिंस ये थ्री टाइम्स एन एफ आया इस मोड में फ्रीक्वेंसी, तो हम लोग थ्री टाइम्स एन एफ को क्या कहेंगे, थर्ड हार्मोनिक। <coughs> थर्ड हार्मोनिक, क्योंकि थ्री टाइम्स एन एफ आया। लेकिन फंडामेंटल मोड के बाद में ये डायरेक्टली आ रहा है, इसीलिए ये रहेगा हमारा फर्स्ट ओवरटोन। क्या रहेगा हमारा, फर्स्ट ओवरटोन। तो फर्स्ट ओवरटोन यहाँ पे थ्री थर्ड हार्मोनिक है। पिछले बार फर्स्ट ओवरटोन क्या था, सेकेंड हार्मोनिक, इस बार फर्स्ट ओवरटोन थर्ड हार्मोनिक। साथ ही साथ लिखते चलो, है ना, तो क्लियर होते चलेगा। अब इससे थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड मोड क्या आएगा यहाँ पे, यहाँ पे नोड बनेगा। अब यहाँ पे एक लूप आधा लूप, आधा लूप, एक लूप आधा लूप, दो लूप आधा लूप, ऐसा सुनने में थोड़ा अजीब लगता है लेकिन <laughs> ध्यान में रखो। ये बन गया पूरा एक लूप और ये बन गया पूरा दूसरा लूप। तो ये हो गया node, anti node, node, anti node, node, anti node, lambda by four, lambda by four, lambda by four, lambda by four, lambda by four. कितना बना, फाइव लैम्डा बाय फोर। तो पहला इक्वेशन क्या आ गया, L is equal to five lambda by four, which implies lambda is equal to four L by five, यहां से, ठीक है। तो फ्रीक्वेंसी कितना आएगा यहां पे, n dash is equal to V by lambda, that is equal to V by four L by five, which is equal to, can be written as n double dash is equal to 5 times V by 4L. Therefore n double dash is equal to 5 times NF. 5 times NF. अब सिंस ये 5 टाइम्स एनएफ है तो हम लोग क्या लिख सकते हैं इसको, फिफ्थ हार्मोनिक, क्योंकि 5 टाइम्स एनएफ है और फिफ्थ हार्मोनिक फर्स्ट ओवरटोन के बाद में आ रहा है, तो ये क्या बन गया, सेकेंड ओवरटोन। ठीक है, तो यहां पे हम लोग क्या देख रहे हैं, ये था हमारा फर्स्ट हार्मोनिक। ओके, फंडामेंटल हमेशा फर्स्ट हार्मोनिक, फर्स्ट हार्मोनिक के बाद में थर्ड हार्मोनिक, थर्ड हार्मोनिक के बाद में फिफ्थ हार्मोनिक। सो हम लोग यहां से बोलेंगे, यहां पे सबसे इंपॉर्टेंट लगाएंगे ऑल हार्मोनिक्स आर प्रेजेंट। ठीक है, सबसे important all harmonics are present. दूसरा, <coughs> जो पीथ ओवरटोन है वो रहेगा two P plus one harmonic. Okay, और पीथ हार्मोनिक में फ्रीक्वेंसी जो रहेगी वो रहेगी P times N F. Okay, sorry sorry sorry, extremely sorry, यहां पे आना चाहिए odd harmonics are present, odd, extremely sorry, odd harmonics are present, odd, odd harmonics are present. Pth oval tone is 2p plus 1 harmonic and pth harmonic is np is equal to p times nf. So these were all about the discussions of organ pipes, open at both the ends and closed at one end. अगले लेक्चर में हम लोग बात करेंगे रेजोनेंस ट्यूब एक्सपेरिमेंट और एंड करेक्शन के बारे में। Okay, that's it.